Hello everyone, Welcome to Maths Vidya आज किस वीडियो में हम बिनो के भाग को बिल्कुल आसान तरीके से करने वाले हैं तो करते हैं स्टार्ट First question है हमारे पास 2 बटे 3 भाग 1 बटे 5 तो 2 बटे 3 को 2 बटे 3 लिखना है भाग के निशान को गुणा के निशान में बदलना है और 1 बटे 5 को 5 बटे 1 लिखना है इसे पलट देना है और यह हो जाएगा हमारे पास 5 दूनी 10 और 3 एकम 3 और यह हमारा अंसर हो जाएगा उपर उपर वालों की गुणा और नीचे नीचे वालों की गुणा करनी है और यह हमारा अंसर है सेकंड कोशन 5 बटे 16 भाग 3 बटे 4 और यहां 5 बटे 16 को 5 बटे 16 लिखना है भाग के निचान को गुणा के निचान में बदलना है और 3 बटे 4 को 4 बटे 3 में लिखना है और यह 4 से यह कैंसल हो जाएगा और यह हो जाएगा 5 एकम 5 4 ती यह 12 और ये हमारा अंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोशन देखती है एक बटा दो, भाग, तीन बटा चार, भाग, पांच बटा साथ अब तीन भी ने है और उन्ने भाग करना है तो वो कैसे करना है? तो एक बटा दो को एक बटा दो लिखना है पहली बिन को वैसे ही लिखना है भाग के निशान को गुणा के निशान में बदलना है और तीन बटे चार को चार बटे तीन लिखना है और फिर भाग के निशान को गुणा के निशान में बदलना है पांच बटे साथ को साथ बटे पांच लिखना है और अब 2 से ये cancel हो जाएगा 2 तो 7 दूने 14 और 5 दी ये 15 और ये हमारा answer हो जाएगा तो इस तरह से हम बिलों का भाग बिल्कुल आसान तरीके से कर सकते हैं तो अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करें